हेलो एवरीवन, स्वागत करती हूँ आपका अपनी चैनल Alka Ki Rasoikala में। क्रिसमस का टाइम चल रहा है, तरह तरह के केक बन रहे हैं और आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ सिर्फ तीन चीज़ों से बनने वाले केक की ऐसी रेसिपी जो आपको बहुत ज़्यादा पसंद आएगी। इसको बनाना जितना आसान है ये उतना ही ज़्यादा टेस्टी बनता है। देखने में तो ये बहुत प्यारा लगता ही है, लेकिन खाने में तो उससे भी कहीं ज़्यादा है। अगर आप इसको एक बार खा लेंगे तो फिर आप दो तीन पीस खाए बिना रुक ही नहीं पाएंगे। तो दोस्तों, अगर आपको ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल से जुड़ना बिल्कुल मत भूलिएगा। चलिए बिना देर किए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैंने यहाँ पर ली है एक कप सूजी। सूजी आपको यहाँ पर महीन वाली लेनी है। अगर आपके पास महीन वाली सूजी नहीं है तो आप इसे ग्राइंडिंग जार में डालकर महीन कर लें, क्योंकि जो सूजी महीन रहेगी तो आपका केक बहुत सॉफ्ट और स्पॉन्जी बनेगा। इसके साथ ही मैंने यहाँ पर ली है हाफ कप चीनी। और अब हम लेंगे एक मिक्सिंग बोल। मिक्सिंग बोल में चीनी को डाल लेते हैं। चीनी यहाँ पर मैंने खड़े दाने वाली ली है, आप चाहें तो यहाँ पिसी चीनी का भी यूज कर सकते हैं। और इसके साथ ही अब हम यहाँ पर लेते हैं एक कप बिल्कुल गर्म दूध लिया है मैंने, और इसमें मलाई भी थी। मैंने मलाई के सहती दूध को ले लिया है और दूध बहुत ज़्यादा गर्म है। दूध जितना गर्म रहेगा उतनी जल्दी ही आपकी चीनी बहुत ही आसानी से घुल जाएगी। चीनी पूरी तरीके से मेल्ट हो चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे एक कप सूजी। दूध गर्म है तो सूजी भी बहुत ही अच्छे से फूल जाती है। दस मिनट में ही सूजी बहुत ही बढ़िया सी फूल जाती है। तो इस सूजी को अच्छे से मिक्स कर लेना है। एक से दो मिनट मिक्स करने के बाद हमें इसे रख देना है दस मिनट रेस्ट के लिए। दस मिनट में सूजी अच्छे से फूल जाएगी। तब तक हम एक बर्तन ले लेते हैं जिसमें हम केक को बनाने वाले हैं। तो मैंने यहाँ पर एक लोहे का पैन ले लिया है। आपके पास जो भी बर्तन है और जिसमें मोल्ड आसानी से रख जाए उसी तरीके के बर्तन को ले लीजिएगा और उसे गर्म होने रख दीजिए एकदम लो फ्लेम पर, जिसे प्रीहीट हो जाए। और मैंने लिया है मोल्ड और मोल्ड में मैंने ग्रीस कर लिया है और इसके साथ हम इसमें डाल दिया थोड़ा सा मैदा और इसे अब हम डस्टिंग कर लेंगे। मोल्ड डस्ट हो चुका है, सूजी भी फूल चुकी है। अब हम इसमें डालेंगे थोड़ा सा फ्लेवर के लिए वेनिला एसेंस। मैंने यहाँ पर चार से पाँच बूंद वेनिला एसेंस डाल दिया है और इसके साथ ही हम यहाँ पर डालेंगे वन पाउच इनो। इनो आपको यहाँ पर लेमन वाला ही लेना है और कोई फ्लेवर नहीं लेना है।
और इनो को बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है। अगर आप इनो का यूज़ नहीं करना चाहते हैं तो आप यहाँ पर बेकिंग पाउडर और बेकिंग सोडे का यूज़ कर सकते हैं। ये देखिए, सूजी में बहुत ही अच्छे से बबल्स बन गए हैं और ये अच्छे से फूल गई है। अब हम इसे ट्रांसफ़र कर लेते हैं मोल्ड में। और मोल्ड में ट्रांसफ़र करने से पहले मैंने इसमें डाल दिया है टूटी फ्रूटी और थोड़ा सा ब्लूबेरी। और इसको हमें बहुत ज़्यादा देर तक बाहर नहीं रखना है इनो मिलाने के बाद। इस काम को बहुत ही फटाफट कर लेना है। और अब हम इसको ऊपर से गार्निश कर देते हैं टूटी फ्रूटी से, नट्स से। मैंने यहाँ पर बादाम को चॉप करके डाला है। आप अपने मनपसंद के कोई भी नट्स डाल सकते हैं। साथ में मैंने यहाँ पर डाली है ब्लूबेरी। इससे बहुत ही बढ़िया सा टेस्ट आ जाता है। पैन भी बहुत अच्छे से गर्म हो चुका है। अब हम इसमें रख देते हैं एक स्टैंड। अगर आपके पास स्टैंड नहीं है तो आप यहाँ पर कोई भी कटोरी को उल्टा करके रख दीजिए और उसके ऊपर आपको ये मोल्ड को रख देना है और अब इसे कवर कर देना है और इसे 25 मिनट तक पकने देना है। 25 मिनट में ये बहुत ही अच्छे से bake हो जाता है। अब आप इसमें एक टूथपिक या फोक लगा के चेक कर लीजिए। तो मैंने इसको चेक किया है, मैंने यहाँ आसपास चेक किया है तो ये लगभग हो ही गया है। बस मैंने इसे पाँच मिनट और एकदम लो फ्लेम पर इसको bake कर लेना है तो ये बहुत अच्छे से हो जाएगा। अब मैं इसको दिखाती हूँ एकदम सेंटर पे। देखिए, बिल्कुल भी कांटे में ये नहीं लग रहा है, यानी कि हमारा केक बहुत ही बढ़िया सा bake हो चुका है। अब हम इसे निकाल लेते हैं और ठंडा होने देते हैं। केक ठंडा हो गया है, अब हम इसे डीमोल्ड कर लेते हैं। जब केक अच्छे से bake हो जाता है तो ये किनारों को अपने आप ही छोड़ देता है, बहुत ज़्यादा मशक्क़त करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। अब आपको दिखाते हैं केक नीचे से कितना अच्छा bake हुआ है। दोस्तों, बहुत ही सिंपल रेसिपी है, इसे एक बच्चा भी बहुत ही आसानी से बना लेगा, कोई मेज़रमेंट का झंझट नहीं है। और तीन चीज़ों से बनने वाला ये केक सभी को बहुत ज़्यादा पसंद आने वाला है। तो दोस्तों, कैसी लगी आप केक की रेसिपी आपको? अब मैं आपको इसको कट करके दिखाती हूँ। देखिए कितना ज़्यादा स्पॉन्जी केक बना है।
और अगर आपको ये रेसिपी थोड़ी भी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे चैनल से जुड़ना मत भूलिएगा। चैनल को लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा और अपनी फैमिली फ्रेंड में शेयर ज़रूर करिएगा।
मिलते हैं ऐसी ही और रेसिपी के साथ, तब तक के लिए टेक केयर।